क्वेस्चन है कि एक ना बुलेट है हंडर्ड मीटर पर सेकेंड से इस प्लैक में एंटर करती है गोली चली लकड का प्लैक है तो प्लैक के अंदर एंटर करेगी लकड उसको रोग देगी तो फाइनल विलॉस्टी इसकी क्या हो जाएगी यहां पर जीरो और प्लैक में वो कितने सेंटी मीटर पे जाके रुकी चार अब वो केस में पूच रहा है कि गोली कितनी विलॉस्टी से एंटर करे विलॉस्टी बताओ ताकि वो plank में 9 cm पे जाके रुके अगर वो 100 पे आती है तो 4 पे रुकती है उसको कितने पे रोकने है? 9 cm पे तो कितनी विलास्थी से एंटर करें ये question है तो इस टाइप की problem solve करने का trick देखो इसमें change in kinetic energy है ये कितने मीटर पर सेकिंड से एंटरी हुई थी बुलेट की 100 और final velocity का है 0 तो change in kinetic energy में final energy minus initial energy क्या ये step clear है? this is change in kinetic energy final kinetic energy minus initial kinetic energy clear है यहां तक ठीक है यहां तक? change in kinetic energy क्यों हुई? पहले ही बताओ, kinetic energy बढ़ रही है कि कम हो रही है? कम हो रही है, kinetic energy 0 हो गई तो क्यों कम हुई? क्योंकि जो लगकड का प्लैंक है उसके अंदर friction है, वो friction work done कर रहा है ता कि kinetic energy क्या हो सके? कम हो जाए friction काम कर रहा है तो ये kinetic energy का change is work done by friction तो friction ने कितने centimeter का काम किया? 4 centimeter पर रोग दिया तो this is work done by friction which is negative क्या ये point clear है यहां तक? पहली question clear है तो जब भी गोली प्लैंक में enter करेगी, find change in kinetic energy तो this change in kinetic energy is amount of work done by friction case number two case number two में energy फिर से 0 velocity V मुझे निकाल ली है और friction फिर से काम करेगी लेकिन इस बार कितने पर? 9 centimeter पर same, change in kinetic energy is work done by friction क्या ये step clear है यहां तक? तो आप इन दोनों equations को डिवाइड कर दें f से f, minus से minus, m से m सब cancels, solve करके क्या जाएगी? velocity क्या ये step clear है यहां तक? कोई doubt इसमें तो आपने क्या करना है इसमें? इस solution में negative नहीं लगाया लगा लेना ऐसे करो इसे ये लिखो, 0, minus, 0, minus और यहां आपन minus sign minus where f is force of friction क्या ये point clear है यहां तक? कोई doubt इसमें? तो आज की बात, बुलेट और प्लांक की जब प्रॉब्लम आएगी कैसे solve करने है, समझ में आ रहा है ठीक? ठीक है, फिर से continue करते हैं next time माद आज करें